बारत के नगरी भुगोल के विकास, बारत में नगरी भुगोल के विकास कैसे हुआ? इस पर हमने पूर विख्यान में देखा है कि तीन चड़नों में हम लोगों ने बारत के नगरी भुगोल के अध्यन के बारे में विश्य समगरी को देखा प्रारंबिक अवस्ता द्वित्य अवस्ता और तृत्य अवस्ता तीनों ही अवस्ताओं में हम लोगों ने बारत के अलग-अलग शेत्र में नगरी भुगोल वेताओं के द्वारा नगरों के अध्यन के विश्य में हमें अध्यन सामगरी प्रस्तूत की गई हम देखते हैं कि भारत में कुछ केंद्र ऐसे विक्सित हुए जहां नगरी अध्यनों को बहुत अधिक महतु दिया गया मदरास स्कूल, कलकत्ता स्कूल, वारानेसी स्कूल और भी अन्नी विशुद्याले जहां जो है नगरी अध्यन किये गए आज हम लोग जो है नगरी अध्यन कर रहे हैं कि मदरास जो केंद्र था विशुद्याले था वहां के भुगोल विताओं ने नगरों के अध्यन को किया और किस तरह से उन्होंने प्रस्तूत किया हम देखते हैं कि नगरी अध्यनों की जो शुरुवात है वो मदरास विशुद्याले से ही मानी जाती है मदरास विशुद्याले की जो भुगोल की प्रफसर थे उन्होंने मदरास को केंद्र मानते वे दक्षिन भारत के नगरों के अध्यन सम्मगरी हमारे सामने रखी कई शोद पत्र उन्होंने प्रकाशित किये इसमें एक नाम हमारे सामने आता है सी एस निवास चारी उन्निस सो सत्ताइस में सी एस निवास चारी ने जो है सबसे पहले मदरास नगर का जो है एतिहाशिक अध्यन हमारे सामने प्रस्तूत किया और मदरास का विकास के से वहा उस फर्पी विस्तार से उन्होंने सोध पत्र प्रस्तूत किया उनीज Will just है जो है दक्षिन भरत में नगरों की सीवेज की समष्या है नगरों में मल मुत्र कि वेस्टेज वाटर और जो जल प्रवाइत होता है उसके निकास्थ की व्यवस्ता उसके उपर जो है दक्षिन भारत के नगरों पर कई लेक प्रकाशित हुए और उन समस्याओं के निराकरण का भुगोल वेताओं ने निराकरण के उपाय और सुजाओ दिये 1903 में तीस में जो है आर्डोन नामक विदेशी भुगोल वेता ने दक्षन भारत के नगरों पर कई लेख प्रकाशित किये उन लेखों में नगरों के बसाव स्थान उनके कार्यात्मक प्रकारों नगर के विकास आदी बातों पर अपने लेखों में विस्तित लेखन कार्य किया और नगरी भुगुल के विकास में योगदान दिया दक्षनी भारती भुगोलवेता सुब्रम्मनियम जिन्होंने 1930 से 41 के सम्दसक में कालिकट मदरास नगरों के अध्यन पर लेख प्रकाशिक किये और दक्षनी भारत के कई नगरों के बारे में उन्होंने तुलनात्मक अध्यन अपने लेखों में किया कोयमबटूर जिले के नगरों के स्तल को यातायात मारगों के संदर्व में भी सुब्रम्मनियम ने अध्यन लेखों में किया तमिलाडू के नगरों की जो सापेक्षिक स्थिती है उसके वित्रण ब्रद्धी का अध्यन भी सुब्रमान्यम ने अपने लेखों में किया 1941 में सुब्रमान्यम ने तमिलाडू के 12 नगरों की तुलनात्मक अध्यन करते वे उनकी सापेक्षिक स्थिती हित्रण और प्रद्धी परवनों ने विस्तार से प्रकास डाला है कोईंब टूर जो दक्षिन भारत में तमिलाडू का एक नगर है कि नगरियस तुलों का प्रद्धम अध्यन भी उसमें सुब्रमान्यम के द्वारा किया गया मदरा स्कूल के अंतरगत व्यक्तिगत नगरों के अध्यन पर बहुत अधिक बल दिया गया इसमें हम लोग देख रहे हैं कि तिरूचा तिरूचिरापली जिले के कारूर नगर का जो अध्यन है 1933 में भोगोल वेता एल सुन्द्रम ने किया कारूर नगर के भोगोलिक सांस्कृतिक आर्थिक बुद्रिष्य का अध्यन जो है भोगोल वेता की द्वारा किया गया इसी तरह से अनन्तपुर जिले के गुटी नगर और हिंदुपूर नगर का भी अध्यन जो है एल सुन्द्रम के द्वारा 1934 में किया गया भोगोल वेता राव के द्वारा जो है काजी वरम नगर का अध्यन 1937 में किया गया इसी तरह से ए बी एम पेरियार के द्वारा मेंगलोर नगर का अध्यन 1938 में किया गया व्यक्तिगत अध्यन की एक जड़ी लग गई थी भुगोलवेता उनने जो है अलग-अलग नगरों का व्यक्तिगत अध्यन किया कॉयम्टूर नगर का जो है C.M.R.C.T.R. ने 1949 में अध्यन किया कॉयम्टूर नगर का जो अध्यन है 1941 में किया कॉरियन नगर की जनसिंख्या के वित्रण के बारे में जो है अध्यन किया इस तरह से हम देख रहे हैं कि दक्षिन भारत में जो है मदरास स्पूल के द्वारा व्यक्तिगत नगरों के अध्यन पर जो अधिक दिया गया लेकिन साथ ही हम देख रहे हैं हमारे अध्यन में यह सामने आया है कि प्रादेशीक और तुलनात्मक अध्यन भी जो है मदरास स्कूल के द्वारा किये गये इनमें कुछ भुगोलवेताओं के नाम जैसे आर डान ने जो है एक पुस्तक एक शोद पत्र लिखा अर्बन जोगरोफी विट स्पेशल रेफरेंस टू साउट इंडियन सिटी इस शोद पत्र में डान ने जो आर डान जो भुगोलवेता है उन्होंने दक्षिन भारत और और मलाबार तट के जो नगर है उन नगरों के विकास पर स्थल कारकूं बोगोलिक कारक जो बसावस्तान के जो कारक होते हैं स्थल कारक उनके बारे में विस्तार से अध्यन किया और उन्होंने देखा है कि ये जो दक्षिन भारत में जो और मलाबार तट पर जो नगर बसे इनके उपर प्राक्टतिक जो भोगोली कारक है बसावस्तान के उनका प्रभाव किस तरह से उभर की सामने आया है नगरों के विकास में क्या योगदान है डौन ने अपने लेख में तिरूचिरा पल्ली और स्री रंगम दो नगर है दक्षिन भारत के उनका तुलनात्मक अध्यन भी प्रस्तूत किया और 1923 में ये अमारे सामने आया है दक्षिन भारती अभुगोल विता सुब्रमनियम ने जो है कोयम टूर जिले के नगरों के अध्यन पर विशेश ध्यान आकरशित किया साथी उन्होंने तमिलनाडू के जो महत्पुन नगर है उन नगरों का अध्यन किया और 12 नगरों का तुलनात्मक अध्यन जो है तमिलनाडू के उन्होंने सुब्रमनियम ने अपने सोध पत्रों में किया उन्होंने व्यक्तिकत के साथ साथ तुलनात्मक अध्यन भी हमारे सामने प्रस्तूत किये हैं सुब्रमनिम ने जो है एक और नगरिय भूगोल के बारे में कारिक किया है अर्बन फ्रिंज जिसे नगरिय उपांत का आ जाता है उसका अध्यन सबसे पहले भारत में उन्होंने प्रारम किया और मदराज नगर के जो नगरिय उपांत क्षेत्र है सिदा पेट क्षेत्र उसका अध्यन जो है अपने अध्यन में किया और उन्होंने उस पर सोद पत्र प्रस्तूत किया प्राचीन और मद्योगीन भारत में नगरिय नियोजन के बारे में एक अध्यन C.A.K. राव के द्वारा 1933 में प्रस्तुत किया है इस तरह से हम देख रहे हैं कि दक्षिन भारत में मदराज स्कूल ने नगरिय ध्यन और नगरिय भुगोल के विकास में महत्पुर्ण योगदान दिया हम इनके योगदान को याद करते हैं नगरिय भुगोल के जो भारत में नगरिय भुगोल का विकास कैसे हुआ इसके बारे में यदि कोई प्रशन आता है तो हमें जो है मदरा स्कूल का वर्णन उसमें करना आउश्यक है धन्यवाद